हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी के लिए एक नई डेली वीडियो प्रोवाइड की जाती है, जो कि किसी भी आप टेक्निकल एग्जाम की तैयारी करें, J M R C, L M R C या UPPCL या DMRC, किसी भी टेक्निकल आप एग्जाम की तैयारी करें, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाते हैं जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो चलिए आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि सभी प्रेरण प्रकार के ट्रांजिस्टर निम्नलिखित पर आधारित है। ऑप्शन आपके सामने है, देख सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्वेश्चन के अनुसार हम कह सकते हैं कि सभी जो प्रेरण प्रकार के जो ट्रांजिस्टर होते हैं वो फैराडे के नियम पर ही आधारित होते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि जब किसी परिपथ से संबंध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो परिपथ में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। तो अर्थात यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जितने भी प्रेरण प्रकार के जो ट्रांजिस्टर होते हैं वो फैराडे के नियम पर होते हैं, जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर वन करेक्ट दिया गया है। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो पे दिया है क्वेश्चन के चुंबकीय फ्लक्स का लोह लोहे के कोर में संतृप्तिकरण होने को क्या कहते हैं। ऑप्शन आपके सामने है, हिस्टेरिसिस या अतिचालकता या रिलेटिविटी या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, चुंबकीय फ्लक्स का लोहे के कोर में संतृप्तिकरण होने को हिस्टेरिसिस कहते हैं और लोहे कोर को बार बार चुंबकित या विचुंबकित करने पर लोह खपत जो होती है। और ये दोस्तों हमारा जो सही हो जाता है option number A correct answer इसमें, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। दिया है क्वेश्चन कि एसी करंट वोल्टेज को प्रेरित कर सकता है, क्योंकि रीजन क्या है इसमें, इसमें होता है क्या होता है, ऑप्शन देख लीजिए, प्रबलतम चुंबकीय क्षेत्र, बी ऑप्शन है प्रतिवर्ती परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र और सी ऑप्शन है स्थिर चुंबकीय क्षेत्र और डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, एसी धारा वोल्टेज को प्रेरित कर सकता है। रीजन क्या है इसका कि इसमें जो होती है परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र होता है और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के कारण ही अन्योन्य प्रेरण की प्रक्रिया भी संभव होती है, जो कि यहाँ पर हमारा क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है option number A correct answer. Clear है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार पे दिया है क्वेश्चन कि प्रेरित ईएमएफ मतलब कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ईएमएफ का पूरा नाम क्या होता है यदि आपसे कोई पूछ दे तो क्या बताएंगे, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम के अनुसार अंगूठे की दिशा इंगित करती है। किसको इंगित करती है? ऑप्शन आपके सामने है, देख सकते हैं ए बी सी और डी ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों ये बहुत ही सिंपल है, सभी लोग जानते हैं कि जो फ्लेमिंग के जो दक्षिणी हस्त नियम है वो क्या है। तो फ्लेमिंग के जो होता है ईएमएफ, पहले हम यहाँ पर शुरू करते हैं। देखिए चौ, जो चौथा क्वेश्चन पूछ रहा है उसमें हम कह सकते हैं कि प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए हम फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम के अनुसार अंगूठे की जो दिशा होती है वो किसकी बताती है, तो ये चालक की गति बताती है। और जो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं दोस्तों कि तर्जनी अंगुली की, तो फ्लक्स की रेखा और दिशा को इशारा करती है, जो कि यहाँ पर हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि अंगूठा, तो अंगूठा दोस्तों किसको इंगित करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दिशा को इंगित करता है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर पाँच पे दिया है क्वेश्चन कि जब एक चालक में धारा बहती है तो लेंज का नियम बताता है कि स्वयं प्रेरित वोल्टता। ऑप्शन आपके सामने है, धारा की मात्रा को बढ़ाने के की ओर प्रवृत्ति रखेगा। बी ऑप्शन है बढ़ने वाली धारा को सहायता करेगा। सी ऑप्शन है बढ़ने वाली धारा के विपरीत धारा उत्पन्न करेगा और डी ऑप्शन है उपयुक्त वोल्टता के सहायता करेगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, धारा की मात्रा अर्थात यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि जब एक चालक में धारा बढ़ती है तो हम कह सकते हैं कि जब एक चालक में धारा बढ़ती है तो लेंज के नियमानुसार बढ़ने वाली धारा के विपरीत धारा उत्पन्न होती है और जो चालक पर लागू धारा का विरोध करती है। अर्थात लेंज का नियम कहता है कि धारा जिसके कारण उत्पन्न होती है उसी का विरोध करती है। और ये जो नियम दिया था 1833 ईस्वी में किसने दिया था? लेंज ने। अर्थात यदि आपसे पूछ दिया जाए कि लेंज का पूरा नाम क्या है तो हेनरिक लेंज है। क्या है इनका पूरा नाम? हेनरिक लेंज है। इसको भी ध्यान रखिएगा, बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर छः है। दिया है क्वेश्चन की धारावाही कुंडली में ऊर्जा निम्नलिखित रूप में संग्रहित होता है, विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र या दाब या परावैद्युत शक्ति। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, धारावाही कुंडली में ऊर्जा जो होती है चुंबकीय क्षेत्र में संग्रहित होती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जब किसी धारावाही कुंडली में प्रत्यावर्ती विद्युत स्रोत से जोड़ते हैं तो उनमें एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है और जिसके कारण इस कुंडली में चुंबकीय क्षेत्र के रूप में ऊर्जा संग्रहित होता है। अर्थात यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option number B correct answer, चुंबकीय क्षेत्र। तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात पे दिया है क्वेश्चन कि लोहे के क्रोड वाले सोलेनाइड का आकर्षण शक्ति होता है। ऑप्शन आपके सामने है, दिया है ऑप्शन कि वायु के क्रोड वाले सोलेनाइड से कम, बी ऑप्शन है वायु के क्रोड वाले सोलेनाइड से अधिक, और यहाँ पर सी ऑप्शन दिया गया है कि वायु के क्रोड वाले सोलेनाइड के बराबर, और डी ऑप्शन दिया गया है कि इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोहे के क्रोड वाले सोलेनाइड की जो आकर्षण शक्ति होती है वो वायु क्रोड वाले सोलेनाइड से अधिक होती है। रीजन क्या है इसका? रीजन यही है दोस्तों कि लोहे क्रोड की जो चमकशीलता होती है वायु क्रोड से अधिक होता है, इसलिए तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे। दिया है क्वेश्चन कि चुंबकीय फ्लक्स के यूनिट है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन देख लीजिए, वेबर या कूलाम या मैक्सवेल या एम्पियर वर्थ। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है चुंबकीय फ्लक्स की यूनिट, तो यदि हम बात करें चुंबकीय फ्लक्स का, यदि एसआई मात्रक तो वेबर होता है। और जिस सीजीएस पद्धति में बात करें तो सीजीएस पद्धति में जो इसका मात्रक होता है मैक्सवेल होता है। और एक मैक्सवेल बराबर कितना होता है, तो एक मैक्सवेल बराबर होता है ten to power minus eight weber होता है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। और चुंबकीय क्षेत्र में जितनी बल रेखाएं होती है उनके योग को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। और एसआई प्रणाली में इसकी जो मात्रक होती है या इकाई होती है वो आपकी वेबर होती है, जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन दिया गया है option number A correct answer weber, देख सकते हैं आप। सॉरी, ये ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे। दिया है क्वेश्चन कि यदि एक लौह दंड को एक सर्वोत्तम चुंबकीय क्षेत्र में लटकाया जाए तो यह ऑप्शन आपके सामने बल रेखाओं की दिशा में गति करने के लिए प्रवृत्त होगी। बी ऑप्शन है कि वह रेखाओं की दिशा में संरेख होगी और सी ऑप्शन है बल रेखाओं में लंब रूप से संरेख करेगी और डी ऑप्शन है बिल्कुल गतिमान नहीं होगी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यदि एक लौह दंड को एक सर्वोत्तम चुंबकीय क्षेत्र में लटकाया जाए, ठीक है, तो वह बल रेखाओं की दिशा में गति करने के लिए प्रवृत्त होगी, क्योंकि रीजन इसका यही है कि चुंबकीय फ्लक्स रेखाएं हमेशा उत्तरी ध्रुव से निकलती है और दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है, इसलिए तो यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा option number A correct answer. Clear है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर दस पे। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि किसी चालक को जब चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तब, ऑप्शन आपके सामने है उष्मा उत्पन्न होती है, बी ऑप्शन है वोल्टेज बनती है और सी ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र में वृद्धि होती है और डी ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र में ह्रास होता है। तो ध्यान देखिएगा, फैराडे का नियम जो कहता है तो हम कह सकते हैं कि फैराडे के नियमानुसार जब किसी चालक को परिवर्तनीय चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो चालक फ्लक्स को लटकाया जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, जब फैराडे के नियमानुसार जब किसी चालक को परिवर्तनीय चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो चालक फ्लक्स को काटता है और जिसके कारण ईएमएफ जनरेट होता है, अर्थात कह सकते हैं कि विद्युत वाहक बल का मान वर्तनों की संख्या तथा कुंडली में ग्रंथित फ्लक्स परिवर्तन की दर के गुणनफल के क्या होती है, समानुपाती होती है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाता है option number B correct answer. Clear है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। दिया है क्वेश्चन कि विद्युत चुंबकीय में चुंबक की सामर्थ्य परिवर्तन की जा सकती है। ऑप्शन आपके सामने है केवल करंट में परिवर्तन द्वारा, बी ऑप्शन है केवल वाइंडिंग के टर्नों में परिवर्तन द्वारा, और यहाँ पर सी ऑप्शन दिया गया है, देख सकते हैं कि वाइंडिंग में टर्नों के परिवर्तन द्वारा, अर्थात या तो करंट में परिवर्तन द्वारा या वाइंडिंग में पर के टर्नों में परिवर्तन द्वारा, और डी ऑप्शन दिया गया है केवल वोल्टेज में परिवर्तन द्वारा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, देखिए इसका जो सूत्र होता है एच बराबर होता है क्या है आपका एन आई अपान एल होता है, जिसमें आपका एन जो दिया गया है ये नंबर ऑफ टर्न्स है और आई क्या है, करंट है। अर्थात हम कह सकते हैं कि करंट और वाइंडिंग के टर्नों में परिवर्तन द्वारा चुंबक की सामर्थ्य परिवर्तन की जा सकती है। तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, या तो करंट में परिवर्तन द्वारा या वाइंडिंग में टर्नों के परिवर्तन द्वारा, इसलिए यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन करेक्ट होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे। दिया है क्वेश्चन कि चुंबकीय का वह गुण जिस निम्नलिखित में से कौन नहीं है। तो चुंबक यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपसे पढ़ लीजिए ध्यान से, और यहाँ से पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा गुण नहीं है, नहीं है न कि पूछ रहा है कि है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा चुंबक का जो गुण होता है वो क्या होता है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन दिया गया ऑप्शन को जब पढ़ेंगे तो यहाँ पर हमको सी ऑप्शन करेक्ट मिलेगा। अर्थात जब किसी चुंबक को तोड़ा जाता है तो वो कितने भी खंड कर दिए जाए उसमें दो ध्रुव बनते हैं, ठीक है। कितना भी खंड कर दे, इसको हम कई बार तोड़ दे उसके कोई मतलब नहीं, उसमें एक दो ध्रुव बनते हैं एन और एस। अर्थात हम कह सकते हैं कि जब किसी चुंबक को तोड़ा जाता है तो वह स्वतंत्र रूप से अपना ध्रुव एन और एस बना देता है। तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन इसलिए करेक्ट होता है। क्लियर है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। दिया है क्वेश्चन की फेराइट निम्नलिखित से संबंध है, लौह चुंबकीय सामग्री या पैराचुंबकीय सामग्री या अनुचुंबकीय सामग्री या फेराचुंबकीय सामग्री। सभी लोग इसका आंसर दे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों यहाँ पर जो हमारा दिया गया है ऑप्शन नंबर डी की फेराचुंबकीय सामग्री, अर्थात हम कह सकते हैं कि जो यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन के अनुसार, तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि जो फेराइट होता है एक फेराचुंबकीय पदार्थ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर फेराइट पूछ रहा है तो फेराइट में हमारा फेराचुंबकीय पदार्थ होता है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। चलिए हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर चौदह पे। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि विद्युत चुंबक की कुंडली में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा जब उत्क्रमित होती है तब विद्युतीय क्षेत्र में प्रसारित होता है, और बी ऑप्शन दिया गया है कि विद्युतीय क्षेत्र में दिशा अपरिवर्तित रहेगी, और यहाँ पर सी ऑप्शन दिया गया है कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उत्क्रमित हो जाती है, और डी ऑप्शन दिया गया है चुंबकीय क्षेत्र ढह जाती है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, विद्युत चुंबकीय की कुंडली में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा जब उत्क्रमित होती है तब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उत्क्रमित हो जाती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि इस प्रकार विद्युत धारा वहन करते हुए चालक के चारों ओर स्थिर वह क्षेत्र जिसमें चुंबकीय प्रभाव उपस्थित होती है विद्युत चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। अर्थात यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option number C correct answer. Clear है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। दिया है क्वेश्चन कि एक चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी दक्षिण से उत्तर या उत्तर से दक्षिण या पीछे से आगे या आगे से पीछे। तो ध्यान रखिएगा जो इसमें एन और एस बनता है वो किस तरफ से बनता है, एन और एस इसी तरह समझ सकते हैं आप। तो ध्यान रखिएगा एक चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दक्षिण से उत्तर होगी, अर्थात जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन दिया गया ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ए ऑप्शन।
क्लियर है दोस्तों? चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे। दिया है क्वेश्चन कि चुंबकीय परिपथ में पारगम्यता विद्युत परिपथ के किस गुण के जैसी है, धारा घनत्व या प्रतिरोध या चालकत्व या विशिष्ट प्रतिरोध। तो ध्यान रखिएगा, जब चुंबकीय परिपथ में पारगम्यता विद्युत परिपथ के चालक की जैसी है तो पारगम्यता की इकाई यदि बात की जाए कि पारगम्यता की जो इकाई क्या है तो इसकी हेनरी होता है, जिसको हम एच से डिनोट करते हैं। और यदि चालकता की बात की जाए तो चालकता का क्या जो इकाई होती है, महो होती है, जिसको ओम का उल्टा से हम प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, इस तरह आपका होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी चालकत्व। क्लियर है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। दिया है क्वेश्चन की शक्ति गुणक मीटर में स्थिर कुंडली और चल कुंडली कैसे जुड़ी होती है। स्थिर कॉइल सप्लाई के एकरास जुड़ी होती है, बी ऑप्शन है स्थिर कॉइल सप्लाई की सीरीज में जुड़ी होती है, या सी ऑप्शन है कि चल कॉइल सप्लाई की सीरीज में जुड़ी होती है, या डी ऑप्शन है कि प्रेरकत्व तथा प्रतिरोध स्थिर कॉइल की सीरीज में जुड़े होते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, पावर फैक्टर मीटर में स्थिर कुंडली श्रेणी में जुड़ी होती रहती है। अर्थात यदि हम बात करें single phase power factor meter की तो यह एक डायनामोमीटर प्रकार का यंत्र होता है और इसमें तांबे के मोटे एनिमल तार से बनाई गई दो करंट कॉइल्स होती है। अर्थात यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात स्थिर कॉइल सप्लाई के सीरीज में जोड़ी होती है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे। दिया है क्वेश्चन कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम प्रयुक्त करते समय निम्न में से कौन सही संकेत इंगित करता है। ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, फटाफट पढ़ लीजिए, देखिए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा करेक्ट मिलता है ऑप्शन नंबर सी, अर्थात अंगूठा जो होती है गति को, और जो तर्जनी अंगुली होती है वो चुंबकीय क्षेत्र को, और जो मध्य अंगुली होती है वो धारा को इंगित करती है, जो कि यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन करेक्ट दिया गया। क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। दिया है क्वेश्चन कि फ्लेमिंग वाम हस्त नियम देता है चालक की गति की दिशा या चालक में जनित विद्युत वाहक बल की दिशा या उत्पन्न चुंबकीय फ्लक्स की दिशा या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा, फ्लेमिंग वाम हस्त नियम से चालक की गति की दिशा ज्ञात की जाती है और फ्लेमिंग वाम हस्त नियम का प्रयोग मोटर में किया जाता है। और क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी की चालक में जनित विद्युत वाहक बल की दिशा, अर्थात बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पे। दिया है क्वेश्चन कि हिस्टेरिसिस चुंबकीय परिपथ में ऐसी परिघटना है जिसके द्वारा, ऑप्शन आपके सामने है एच बी से पश्चगामी रह जाता है और बी ऑप्शन है कि बी एच से पश्चगामी रह जाता है और बी और एच हमेशा समान रहता है और डी ऑप्शन दिया गया है कि नियत अपवाह स्थापित किया जाता है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, देखिए हिस्टेरिसिस चुंबकीय परिपथ में ऐसी परिघटना है जिसमें कि B lag behind from H होता है, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट, अर्थात B lags behind H B, अर्थात कह सकते हैं कि बी एच से पश्चगामी रह जाता है। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। क्लियर है?
चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। दिया है क्वेश्चन की फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम अनुसार अंगूठा दर्शाता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सभी लोग बता सकते हैं। अर्थात जो फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम है उसमें जो अंगूठा होता है वो चालक की गति को दर्शाता है, जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन में देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा दिया गया है ऑप्शन नंबर डी अर्थात चालक की दिशा। तो बहुत ईजी क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। दिया है क्वेश्चन कि यदि दो चुंबकीय ध्रुवों के मध्य दूरी डी है तो उनके मध्य बल होगा डी के प्रत्यक्ष समानुपाती या डी के व्युत्क्रमीय समानुपाती या डी स्क्वायर के व्युत्क्रमीय समानुपाती या डी स्क्वायर के प्रत्यक्ष समानुपाती। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यदि दो चुंबकीय ध्रुवों के बीच की यदि दूरी पूछी जाए डी है तो उनके मध्य जो बल लगेगा डी स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है option number C correct answer की डी स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तेईस पे। दिया है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। ये कथन आपके सामने है, देख सकते हैं हर एक स्टेटमेंट आपको A B C D statement दिया गया जिसमें से आपसे पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा कथन सही है। कथनों को ध्यान से पढ़िए और यहाँ पर देखिए कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें जो आपका दिया गया कथन को यदि आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो दिया गया है कि मैग्नेटिक फ्लक्स की इकाई वेबर होती है। और यदि यहाँ पर ऑप्शन ए और बी और डी की बात करें तो पहले हम ए से शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि एक प्रकार के ध्रुव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, लेकिन बहुत ही गलत है दोस्तों। जो एक प्रकार के ध्रुव होते हैं एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। एक प्रकार के ध्रुव मतलब यहाँ पर पूछ रहा है कि यदि पॉजिटिव और पॉजिटिव है तो ये क्या करेंगे, तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। यदि यही यहाँ पर प्लस और माइनस होते हैं तो ये करते हैं, ये आकर्षित करते हैं। ठीक है, समझने वाली बात है। अब यहाँ पर दूसरे में कह रहा है कि ट्रांसफार्मर के गुंजन प्रकार की ध्वनि इसकी वाइंडिंग में विकसित होती है। तो ध्यान रखिएगा ट्रांसफार्मर जो गुंजन प्रकार की ध्वनि होती है इसकी कोर में विकसित होती है, न कि वाइंडिंग में होती है। तो यह भी हमारा गलत हो जाता है। क्लियर है। अब यहाँ पर हम बात करें यदि डी की सी तो सभी को मालूम है सही है कि मैग्नेटिक फ्लक्स की जो इकाई होती है वेबर होती है, बहुत ईजी है। और यहाँ पर हम डी बात करें कि सर्किट में वोल्ट मीटर श्रेणी में आबद्ध होता है, तो ध्यान रखिएगा सर्किट में जो वोल्ट मीटर होता है ये श्रेणी में नहीं होता है, ये समांतर में होता है। तो यहाँ पर हमारा डी करेक्ट हो जाता है। यहीं पे यदि अमीटर यहाँ पर कह देता है वोल्ट मीटर की जगह तो हम श्रेणी में कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर वोल्ट मीटर दिया गया, लेकिन वोल्ट मीटर को हम हमेशा समांतर में ही करते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा क्वेश्चन के अनुसार सी ही करेक्ट होगा, बाकी सब रॉन्ग है। ए बी और डी क्या है, रॉन्ग आंसर है, और सी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। दिया है क्वेश्चन कि एक वस्तु के पारगम्यता का अर्थ है। ऑप्शन आपके सामने है पदार्थ की सामर्थ्य, बी ऑप्शन है चुंबकीय बल रेखाओं के लिए चुंबकीय पदार्थ की चालकता, और सी ऑप्शन है विद्युत चुंबकीय सामर्थ्य, और यहाँ पर डी ऑप्शन दिया गया कि चुंबकीय बल के निकलने वाले लोह दंड के शेष चुंबकन। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा सही हो जाता है, अर्थात यह प्रतिष्ठमक की बेलोनुपाती होती है, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, अर्थात चुंबकीय बल रेखाओं के लिए चुंबकीय पदार्थ की चालकता, अर्थात बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे कि एक दंड चुंबक के चारों ओर बल रेखा के प्रवाह की दिशा निम्नलिखित में से कौन सी है। ऑप्शन आपके सामने पूर्वी ध्रुव से पश्चिमी ध्रुव या पश्चिमी ध्रुव से पूर्वी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव या उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो आपका मैग्नेटिक प्रवाहित होता है, अर्थात ये आपका एन हो और ये आपका एस है, ठीक है, इस तरह आपका किया गया है। अब इसमें पूछ रहा है कि धारा किस तरह प्रवाहित होती है, तो इस तरह आपकी धारा प्रवाहित होती है, अर्थात जो तीर का निशान होता है, एरो का जो निशान होता है, इस प्रकार होता है, ठीक है, कितना भी प्रवाहित होती है इस तरह होता है, और नीचे से भी आपका क्या होता है इसी तरह, अर्थात कहने का मतलब है कि ये एन से और एस की तरफ जाती है। और यही आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो हम कह सकते हैं दोस्तों कि एक दंड चुंबक के चारों ओर चुंबकीय फल रे, बल रेखाओं एक के प्रवाह की दिशा उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर होती है, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया है ऑप्शन के अनुसार option number D correct answer कि उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको 25 क्वेश्चन ही बताया। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो पर लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।